Courier को Shopify Store के साथ सेटअप करेंगे। अगर आप ऑलरेडी सेटअप कर चुके हैं तो ये कुछ वीडियोस यहाँ पे हमारे एप्लीकेशन के होम पेज के ऊपर अवेलेबल हैं, तो आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। तो ये हमारी जो ये प्लगइन है, ये TCS जो पोर्टल पुराना वाला है और जो TCS का पोर्टल एनवाई और नया वाला है, इन दोनों के साथ जो है ना ये वर्किंग करेगी। तो सबसे पहले आप Courier सेटिंग्स में आ जाएंगे और TCS में आ जाएंगे। यहाँ पे आप इसको इनेबल कर देंगे। अपना TCS का यूज़र नेम आप लिखेंगे, आप इसमें इनवायो वाला भी लिख सकते हैं और पुराना पोर्टल भी उनका लिख सकते हैं, और यहाँ पे आप अपना इसका पासवर्ड लिख देंगे। इसके अलावा आप शिपर सिटी यहाँ पे लिख देंगे। कॉस्ट सेंटर कोड के लिए अगर आप पुराना पोर्टल यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ से आप सेटअप में आ जाएंगे और यहाँ पे कॉस्ट सेंटर डिटेल में आ जाएंगे और इसके अलावा सर्च पे क्लिक कर देंगे। ये थोड़ी देर तक ये लोड हो जाता। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे तीन कॉस्ट सेंटर्स आ रहे हैं, तो कोई सा भी आप कॉस्ट सेंटर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं वन वेट कर ऐड कर लेता हूँ। अगर आप इनवायो का पोर्टल यूज़ कर रहे हैं तो आप सेटअप में आ जाएंगे और कॉस्ट सेंटर पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपकी कॉस्ट सेंटर का कोड होगा, वो आपने कॉपी करके पेस्ट कर देना है और आप नया कॉस्ट सेंटर भी बना सकते हैं। वेटेज में आप 0.5 कर देंगे डिफ़ॉल्ट वेट। इंश्योरेंस वैल्यू आप बाय डिफ़ॉल्ट 10 का रख सकते हैं। आप शिपर रिमार्क्स रख सकते हैं। इसमें डिफ़ॉल्ट शिपमेंट टाइप्स हैं, इसको आप ऐसे डिफ़ॉल्ट रख सकते हैं। शिपमेंट हैंडलिंग आप बाय डिफ़ॉल्ट रख सकते हैं, क्योंकि इसमें अगर नॉन फ्रेजाइल और फ्रेजाइल में रेट्स फ़र्क होते हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि आइटम डिटेल्स जो है वो लेबल पे प्रिंट हो तो आप इसको चेक कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप चाह रहे हैं कि आइटम एस के यू भी प्रिंट हो साथ आप कर सकते हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि ऑटो Order Fulfillments आपकी हो जाए जब शिपमेंट आपकी बुक हो तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप चाह रहे हैं कि ट्रैकिंग डिटेल्स हर ऑर्डर के अंदर सेव हो जाए तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं। अगर आप ऑटो कैलकुलेट वेट पीसीस का रखना चाह रहे हैं आप इन्हें इनेबल कर सकते हैं। इसी तरह ही अगर कुछ ऑर्डर्स आप आ, अगर आप कोई बैंक यूज़ कर रहे हैं पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए, या क्रेडिट कार्ड या इजी पैसा जैज़ कैश कर रहे हैं, उसमें पेमेंट जो है वो एडवांस आ जाती है यूज़र के पास। तो आप उसको अगर इस ऑप्शन को अगर चेक कर लेते हैं तो आपको ज़ीरो सी ओ डी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिकली उसकी अमाउंट वहाँ पे ज़ीरो मेंशन हो जाती है। और अगर आप ऑर्डर नोट्स भी रिमार्क्स में ऐड करना चाह रहे हैं तो आप इसको चेक कर सकते हैं और इसको सेव कर लेंगे और इस तरह आपकी सेटिंग्स बन जाएगी।